हाई फ्रेंट्स अगर आप भी डिप्लोमा या बीटेक वगरा किये हो और आपको भी एक अच्छी अप्रेंटिसिप का इंतिजार था तो यह वीडियो बहुत खास होने वाला यार बहुत मस्त वीडियो है और यहां पर मैं आपको बताने वाला हूँ कि अब भी अगर आप भ आप देखो यहां पर जॉब की बहुत दिक्कत है और अगर आप अपरेंटिसिप कर रहे हो ता आप अपने आपको इंगेज रखोगे ठीक है खाली दिमाग सैतान का घर होता है अपने आपको इंगेज रखोगे कुछ आपको प्रॉफिट भी होगा कुछ आपको सेलरी मैं आपको यहां पर रिजिस्ट्रेशन करना पड़ता यह है भारत सरकार की एक आफिसियल प्लेलफॉर्फॉर्म हर ऐसे डिपलोम यहा दिग्री वाले को दी गई है जिसमें आपको अगर अपने डिग्री कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको यहां पर अपने रिजिस्ट्र मिलती है company company आपको भागना नहीं पड़ता है और अगर इसमें आप अभी तक registration नहीं किये है ना तो जल्दी से registration कर लिजेगा इस वाले website पे यह official website है इसका link मैं नीचे दे दिया हो description में तो यह आप देख सकते हैं एंटी यह official website है ससक्त यूवा समर्थ भारत यह इसका main वाक्य है अब यहां पर अगर आप देखेंगे new candidate है तो आपको अपना enroll कर लेना है आप enrollment करेंगे अपना तो यहां पर अगर आप enroll पे click करते हैं तो आपके सामने यहां पर यह portal इस तरीके से खुलेगा तो आप आपको यहां पर अपना registration कर लेना होता है तो registration को जो सारा steps है मैं पुराने एक वीडियो बनाए हूँ इस पर already तो आप वो वीडियो का link में उपर आई बटन में दे दिया हूँ आप वहां से भी directly इस वीडियो में आग सकते हैं देख सकते हैं कैसे कैसे आपको registration करना है कैसे apply करेंगे और कैस सर्च करते हैं involvement के लिए या apprenticeship के लिए तो आज थोड़ा से वीडियो खास है आज बहुत अच्छी वर्ती निकल करके आ रही है मैं आपको दिखा देता हूँ एक notification है हमारे सामने बैंगलॉर electricity supply company limited यह एक official notification आप यहां से देख सकते हैं तो यह बैंगलॉर जिसको हम लोग बो में तो यहां पर आप देखेंगे यह 21-22 के लिए यह notification विसकॉम की तरफ से जारी किया गया तो यहां पर आप देख सकते हैं दो तरीके को यहां पर vacancy निकाले गए एक तो graduate apprentice मतलब जो बी वी टेक वगरे किया है उन लोगों के लिए और दूसरा यहां पर आप देखेंगे diploma वालों के लिए जिन्होंने भी अपना diploma complete किया है उन लोगों के लिए यह vacancy निकाले गई है अब यहां पर आप देख सकते हैं अपना trade wise यहां पर electrical electronics वाले भी और computer science वाले भी यहां पर कर सकते हैं IT वाले भी कर सकते हैं साथी साथ civil वाले भी और instrumentation वाले भी करी सकते हैं व अगर टूटल देखेंगे तो 325 यह apprenticeship की भरती है और salary की अगर बात करेंगे तो monthly stipend आपको 7000 मिले वाला है और जो training होगी वह आपका लगभग लगभग एक साल की यहां पर यह training होने वाली है तो यह आपका graduate apprentice की बात हो गई उसकी बडिप्लोमा में आप देखेंगे तो यह यहां पर आपको 75 vacancies degree 75 पदोपी भरती होगी जिसमें आपको वही सेम ट्रेड electrical electronics फिर यहां पर ECE और computer science की लिहां पर तो यहां पर आपको थोड़ा से स्टैपन कम मिल रहा graduate को 7000 मिलेगा तो आपको यहां पर 5000 रुपय का स्टैपन मिलने वाला है से वही आपका एक साल का य यूभी ट्रेडिन का रिक्वार हो उस ट्रेड्स अगर आपने किया है तो आप यहां पर फॉर्म भर सकते हैं आपको किसी भी टाइप का हो चाहे वह गौर्णमेंट हो प्राइबेट हो इस्टेट गौर्णमेंट हो आप इलिजिबल है उसकी बाद यहां पर आप देख सकत है तो वह इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं तो यहां पर एभी देख लिजेगा जुलाई 2018 के बाद जिन्होंने अपना डिगरी कंप्लेट किया है वह यहां पर इलिजिबल है तो यह हो गया उसकी बाद यहां पर आप देख सकते हैं मिनिमम कुछ-कुछ फीजिकल कैसे होगा यह सबसे बड़ी बात यहां पर निकल करके आती है कि आपका सेलेक्शन कैसे होगा तो यहां पर आप देख सकते हैं कि इंटरस्टेट विद रटास्कॉफ प्रिपरेशन ऑप सौट लिस्टिंग्डेटरों ऐलान अप्लिकेशन डाटा तो जू भी आप ओलान अप्लिकेशन फिल करेंगे उसी मपने अपको सौट लिस्ट किया जाएगा जो भी आपका माक्स आपने अपने ग्रेजिशन में पा कैसे आपको यहां पर apply करना है अब यह सबसे बड़ी बात यहां पर निकल करके आती है तो मैं आपको सबसे पहले ही बता दिया कि आपको mhrd.net mhrd.nets.ub.in पर जाना है अपना registration करना है मैंने बता है कि अंडॉल पर आपको click करना है बैंगलॉर electricity supply company limited यह आपको सर्च करना और वहां पर आपको देखने को मिल जागा apply का button वहां पर apply अगेन कर वहां आपको apply का button देख जागा तो आप वहां directly apply कर सकते हैं तो यह आपका एक procedure था अगर आपने अभी तक नहीं देखा हमारे पूरिये वीडियो को तो आप देख लिजेगा उसको कैसे आपको form fill up करना है अब बात कर लेते date date बहुत important रहने वाली है आप यहां से देख सकते हैं 15 जुलाई से यह form आपका live हो जागा और यहां पर आप देख सकते हैं आप last date जो है वो आपको 30 जुलाई मत्रब आपके पास 15 से 16 दिन का समय है और आप इस form को apply कर सकते हैं तो आप अगर नेट्स पर अपना registration नहीं किये तो आप जल्दी से registration कर ले 30 तारिक से पहले आपको नेट्स पर registration कर ले नहां और last date जो है वो फॉर्म फिलब का विसकॉम का वो पाच अगस्त यहां पर रखा गया है और आपका result भी आपको लगबग 10 तारिक तक यहां पर दी दिया जाएगा तो यह चीज़ थोड़ा सा आप यहां से ध्यान से देख लेंगे उसकी बाद कुछ instruction बगर है तो यहां पर बैटे बना तो आप इसको कर लेजिए नहीं करने से बहुत अच्छा है कि आप इसको कीजिए और एक अच्छी opportunity निकल कर क्या थी अभी आपको नहीं समझ मायागा आप future में अगर जाओगे तब आपको इसका value पता लगता है कि क्या होता है अगर आपको यह वीडियो अच् पिर से आपके साथ मिलते हैं अब तक के लिए जाहिन पंदे मात